दोस्तों, एक भाई ने हमारे YouTube वीडियो के नीचे एक comment किया था कि भाई मुझे बता कि एक औरत या फिर एक लड़की हमसे पटने से पहले हमारे अंदर क्या-क्या देखती है। जी हाँ दोस्तों, इसका मतलब क्या है दोस्तों, आपको पता है कि अगर कोई भी औरत या फिर अगर कोई भी लड़की किसी भी पुरुष से पटती है तो उससे पटने से पहले वो औरत या फिर वो लड़की उस पुरुष के अंदर कौन सी कौन सी चीज़ें देखती है। दोस्तों यही सवाल एक भाई ने मेरे comment बॉक्स में पूछा था, तो इसी सवाल का जवाब आज मैं आपको देने वाला हूं। और दोस्तों इसका जवाब ना मैं आपको एकदम डिटेल में दोस्तों देने वाला हूं। मतलब आज का वीडियो अगर आप देखते दोस्तों हो ना पूरा, तो इस वीडियो को देखने के बाद आपको कोई भी दूसरा वीडियो देखने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। तो अगर आपको सच में दोस्तों जानना होगा ना कि एक औरत या फिर एक लड़की एक पुरुष से पटने से पहले उसके अंदर क्या-क्या देखती है, तो आज का वीडियो पूरा देखें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। दोस्तों देखो, सबसे पहले प्रकार की जो चीज़ है जो एक औरत या फिर एक लड़की पुरुष के अंदर देखती है उसके ज़िंदगी में जाने से पहले, और दोस्तों क्या होती है कि उस पुरुष की बॉडी, उस पुरुष की पर्सनैलिटी। जी हाँ दोस्तों, क्या बोला मैंने, उस पुरुष की बॉडी और उस पुरुष की पर्सनैलिटी। दोस्तों देखो, बहुत सारे लोग इस दुनिया में ऐसा कहते हैं कि प्यार ना दिल से होता है, पर मेरे भाई ये बात मतलब पचास प्रतिशत ही सही है, ये सौ परसेंट सही है ऐसा बिल्कुल भी नहीं। प्यार दिल से होता है मुझे पता है, पर जब कोई भी औरत या फिर जब कोई भी लड़की एक बंदे को देखती दोस्तों है ना, तो उसको बिल्कुल भी पता नहीं होता कि ये बंदा अंदर से कैसा है, इसका स्वभाव कैसा है, ये अच्छा है या फिर बुरा है। एक औरत या फिर एक लड़की एक बंदे को देखती है तो उसके आंखों के सामने जो दिखता है और दोस्तों क्या दिखता है कि इस बंदे का कलर कैसा है, इसकी बॉडी कैसी है, इसकी हेयर स्टाइल कैसी है, इसने कैसे कपड़े पहने हैं, मतलब ओवरऑल वो दिखता कैसा है। तो हमेशा दोस्तों अपनी पर्सनैलिटी के ऊपर दोस्तों हमेशा काम करो, क्योंकि एक औरत या फिर एक लड़की जब आपको सबसे पहले बार देखती दोस्तों है ना, तो आप दिखते कैसे हो, आप बात कैसे करते हो, आप लोगों को हैंडल कैसे करते हो, आपका कम्युनिकेशन स्किल कैसा है, ये दोस्तों सबसे पहली दोस्तों चीज़ होती है जो एक औरत या फिर एक लड़की पुरुष के अंदर सबसे पहले देखती है। और उसके बाद दोस्तों अगर उसको ऐसा लगा कि ये पुरुष दिखने में अच्छा है, इसकी कम्युनिकेशन स्किल भी अच्छी है, मतलब ओवरऑल उसकी पर्सनैलिटी एकदम अच्छी है, तो उसके बाद एक औरत या फिर एक लड़की उसके अंदर दोस्तों क्या देखती है कि इस पुरुष के पास कौन सा जॉब है, मतलब ये पुरुष अपनी ज़िंदगी में खुद के पैरों के ऊपर खड़ा है या फिर नहीं है। मतलब दोस्तों हर औरत को ऐसा लगता है कि अगर मैं किसी भी पुरुष की ज़िंदगी में जाऊंगी तो वो पुरुष मेरी सभी इच्छाएं, मेरी सभी अपेक्षाएं पूरी कर सके, मतलब मुझे ज़िंदगी में हमेशा खुश रख सके। तो एक औरत एक पुरुष के अंदर ये भी देखती है कि इस पुरुष के पास कौन सा जॉब है, ये पुरुष महीने का कितना कमाता है, अगर मैं इसकी ज़िंदगी में जाऊंगी तो ये पुरुष मेरी सभी इच्छाएं, मेरी सभी अपेक्षाएं पूरी कर सकता है या फिर नहीं कर सकता। तो ये सेकेंड दोस्तों चीज़ होती है जो एक औरत एक पुरुष के अंदर देखती है। और उसके बाद दोस्तों लास्ट में अगर उसको उस पुरुष की पर्सनैलिटी अच्छी लगी, उसके पास जॉब अच्छा लगा, और उसके बाद दोस्तों लास्ट में एक औरत एक पुरुष के अंदर जो देखती है और दोस्तों क्या देखती है कि उसका स्वभाव कैसा है, ये पुरुष दिल से कैसा है, मतलब वो अंदर से कैसा है, मतलब एक इंसान होने के नाते एक इंसान के नज़र से वो औरत उस पुरुष को देखती है, मतलब उसका स्वभाव कैसा है, वो ज़िंदगी में कैसा रहता है, वो सच बोलता है या फिर झूठ बोलता है, मतलब वो दिल से कैसा है, मतलब दोस्तों वो पुरुष अंदर से कैसा है, वो दोस्तों लास्ट में एक औरत एक लड़की एक पुरुष के अंदर देखती है। तो अगर किसी भी औरत को या फिर अगर किसी भी गर्ल को जो मैंने तीन चीज़ें बताई वो तीनों भी चीज़ें अच्छी लगती है तो वो औरत या फिर वो लड़की उस पुरुष की ज़िंदगी में जाती है। तो दोस्तों बस आज की इस वीडियो में इतना ही। I hope जो मैंने आपको बताया वो आपको सब कुछ समझ आया होगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।